आज के वीडियो लेक्चरर का टॉपिक है मैकियावेली के प्रमुख राजनीतिक विचार। जैसा कि हमने पिछले वीडियो लेक्चर में मैकियावेली के सामान्य परिचय, उसकी अध्ययन पद्धतियाँ और उसकी रचनाओं पर विचार विमर्श किया था और साथ में यह भी समझने का प्रयास किया था कि उन्हें यानी मैकियावेली को अपने युग का शिशु क्यों कहा जाता है, उन्हें पुनर्जागरण का प्रतिनिधि विचारक क्यों कहकर बुलाया जाता है, इन बिंदुओं पर भी प्रकाश डाला था, उनको समझने का प्रयास किया था। इसी क्रम में आज का जो वीडियो लेक्चरर का टॉपिक है वो है मैकियावेली के प्रमुख राजनीति विचार। यह तो सत्य है कि मैकियावेली अरस्तु प्लेटो की तरह कोई बहुत बड़ा दार्शनिक विचारक नहीं था, लेकिन फिर भी उसने जो अपनी पुस्तक लिखी द प्रिंस 1513 में, उसने शासन संबंध शासन कला से संबंधित कुछ सूत्रों का प्रतिपादन किया, जिसके कारण वह इतिहास में अपना अद्वितीय स्थान रखता है। और इसी क्रम में हम देखते हैं मैकियावेली के जो प्रमुख विचार हैं वो इस प्रकार हैं। उसने जो सबसे पहले वर्णन किया था उसका है मानव स्वभाव संबंधी अवधारणा। मैकियावेली मनुष्यों के बारे में कोई सकारात्मक दृष्टिकोण नहीं रखता, वह मनुष्यों की नकारात्मक प्रवृत्तियों का ही उल्लेख करता है और वह यह मानकर चलता है कि मनुष्य स्वभाव से ही स्वार्थी होते हैं, धोखेबाज होते हैं, दुष्ट होता है और वह जन्म से ही बुरा है, जिसमें अच्छाई का लेस मात्र भी अंश नहीं होता। इस प्रकार मैकियावेली ने हमारे समक्ष मानव स्वभाव का घृणित और बुरा ही पक्ष प्रस्तुत किया है। उसने जो पुस्तक लिखी थी द प्रिंस, उसके सत्रहवें अध्याय में लिखा है कि सामान्य रूप से मनुष्यों के बारे में यह कहा जा सकता है कि वे कर्तगन, चंचल, झूठे, कायर और लोभी होते हैं। वे तभी तक आपके बने रहते हैं जब तक सफलता आपके पास में है। इस प्रकार मैकियावेली का मानना था कि मनुष्यों को कार्य करने की जो प्रेरणा मिलती है वो मिलती है उनकी स्वार्थपरता से, यानी स्वार्थी प्रवृत्तियां ही मनुष्यों को कार्य करने की प्रेरणा प्रदान करती हैं। इस प्रकार वह मनुष्यों को पशु के समान वर्णित करता है और मानता है कि मनुष्य पशुओं के समान है, जिसमें अच्छाई नाम मात्र की भी नहीं होती।
और भय, शक्ति, अहंकार आदि उसकी प्रेरक शक्तियाँ होती हैं। इस प्रकार मैकियावेली ने मनुष्यों के बारे में नकारात्मक धारणा ही रखी है। उसने अपनी पुस्तक डिस्कोर्सेज में भी मानव स्वभाव की आलोचना की है और लिखा है कि व्यक्ति अपने व्यवहार में दो तत्वों से संचालित होता है, एक तो प्रेम और दूसरा भय। इस प्रकार मनुष्य प्रेम और भय के आधार पर ही अपने जीवन में संचालित होता है और इन्हीं मनुष्यों की लोभी और स्वार्थी प्रवृत्तियों को इंगित करते हुए उसने लिखा था कि मनुष्य अपनी संपत्ति को छीनने वाले की अपेक्षा अपने पिता के हत्यारे को ज़्यादा सुगमता से माफ कर देता है। यानी वह यह बताना चाहता है कि मनुष्य कितना दुष्ट होता है और कितना धोखेबाज होता है, उसके बारे में उसने ये विचार प्रस्तुत किए और बताया कि मनुष्य हमेशा स्वभाव से या जन्म से ही क्या होता है, दुष्ट होता है, धोखेबाज होता है और उससे कभी भी भलाई की आशा नहीं रखनी चाहिए। इसी प्रकार इन मानव स्वभाव संबंधी अवधारणा का प्रतिपादन करने के बाद, यानी उन्होंने मनुष्य के स्वभाव के बारे में विचार विमर्श करने के बाद में अपने राज्य और शासन संबंधी विचारों को भी मानव स्वभाव संबंधी अवधारणा के आधार पर ही विश्लेषित किया है, वर्णन किया है। और वह मानता है कि राज्य और शासन संबंधी विचार क्या है, मनुष्य के स्वभाव पर ही आधारित होने चाहिए। क्योंकि सभी मनुष्य क्या होते हैं, दुष्ट होते हैं, धोखेबाज होते हैं, इसलिए एक राजा को इतना शक्तिशाली होना चाहिए कि वह मनुष्यों की पार्श्विक प्रवृत्तियों को दमित कर सके, उनको नियंत्रित कर सके। इस प्रकार वह राजा के निरंकुश और शक्तिशाली होने की कामना करता है और वह कहता है कि मनुष्य के स्वभाव में जो दुर्बलताएं पाई जाती हैं उनको केवल एक शक्तिशाली शासक ही नियंत्रित कर सकता है। इस प्रकार उसने राज्य और शासन संबंधी विचारों का प्रतिपादन किया।
मानव स्वभाव की प्रकृति के आधार पर मनुष्य द्वारा मैकियावेली द्वारा जो विचार प्रतिपादित किए वो इस प्रकार हैं कि राज्य एक स्वाभाविक संस्था नहीं है, बल्कि वह एक प्राकृतिक संस्था न होकर कृत्रिम संस्था है, जो मनुष्यों ने अपनी आवश्यकता आवश्यकता किस बात की थी कि भाई सभी मनुष्यों में पार्श्विक प्रवृत्तियां पाई जाती हैं, तो सभी मनुष्यों की सुरक्षा के कारण मनुष्यों ने इसे यानी राज्य को बनाया है। तो यह राज्य क्या है? मानव निर्मित एक कृत्रिम संस्था है। पहला निष्कर्ष तो ये निकलता है। दूसरा जो निष्कर्ष है वो ये है कि एक राजा की सफलता उसके शक्तिशाली होने पर ही मिल सकती है, यानी जिस राजा के पास जितनी शक्ति होगी उसको शासन संचालन में उतनी ही कामयाबी मिलेगी। तीसरा जो बिंदु उसने निष्कर्ष के तौर पे निकाला वो ये है, उन्होंने यानी मैकियावेली ने राजनीति और नैतिकता को अलग-अलग कर दिया। राजनीति और नैतिकता का जो गठबंधन मैकियावेली की दृष्टि में अव्यवहारिक था। उसका कहना था कि मनुष्य जन्म से ही क्या होता है, स्वार्थी होता है, बुरा होता है, दुष्ट होता है, भ्रष्ट होता है। इसलिए सभी शासकों को मनुष्य के नैतिक, धार्मिक और सामाजिक सद्गुणों पर विश्वास नहीं करना चाहिए और राजनीति के खेल को शक्ति के आधार पर ही खेलना चाहिए और सभी राजा मनुष्यों को शक्ति के द्वारा ही नियंत्रित कर सकते हैं। इस प्रकार वह मैकियावेली मानव स्वभाव को भी अपरिवर्तित मानता है। जहां प्लेटो, अरस्तु जैसे दार्शनिकों ने शिक्षा को मनुष्य के स्वभाव में परिवर्तन लाने का महत्वपूर्ण माध्यम माना था, लेकिन मैकियावेली ने मनुष्य के स्वभाव को अपरिवर्तनीय माना है। उसने कहा है कि शिक्षा मनुष्य के स्वभाव में परिवर्तन नहीं ला सकती। जो शिक्षा है, मानव की जो दुष्ट प्रवृत्तियां हैं उनको सुधार नहीं कर सकती, उनको सुधारा नहीं जा सकता। इस प्रकार जो मानव का आचरण है, जो स्वार्थ से भरा हुआ है, लोभी है, कपटी है, वो युगों युगों से क्या है, अपरिवर्तनीय है। ऐसी अंतर्निहित बुराइयां हैं जिन्हें शिक्षा के द्वारा नहीं सुधारा जा सकता। इस प्रकार मैकियावेली ने मानव स्वभाव संबंधी विचारों का प्रतिपादन किया। अब मैकियावेली द्वारा जो राजनीति का धर्म और नैतिकता से पृथक्करण किया है उसके बारे में हम विचार विमर्श करते हैं।
मैकियावेली नैतिकता और धर्म संबंधी विचार जब प्रतिपादित करते हैं तो मैकियावेली ऐसा पहला विचारक होता है जिसने राजनीति को धर्म और नैतिकता से अलग कर दिया। उसके विचारों में राजनीति में नैतिकता और धर्म की कोई उपयोगिता नहीं होती है। वह मानता है कि एक राजा को धर्म और नैतिकता की अपेक्षा राज्य की सुरक्षा की ज़्यादा चिंता करनी चाहिए। साधन तो हमेशा क्या होते हैं, पवित्र ही होते हैं, जैसे साध्य होते हैं उसके लिए सभी प्रकार के साधन अपनाए जा सकते हैं और उनकी सामान्य रूप से प्रशंसा हो सकती है। इस प्रकार वह राजनीति में धर्म और नैतिकता की उपेक्षा करता है। वह मानता है कि प्रत्येक व्यक्ति यह जानता है कि राजा के लिए अपने वचन का पालन करना और नीतिपूर्वक आचरण करना कितना प्रशंसनीय है। यद्यपि हमारी आँखों के समक्ष जो कुछ भी घटित होता है हम देखते हैं, केवल उन्हीं राजाओं के ने महान कार्य किए हैं जिन्होंने चालाकी से दूसरों को पीछे छोड़ दिया है। यानी उन्होंने कहा है कि एक राजा में शेर का सा साहस और लोमड़ी जैसी चालाकी होनी चाहिए। राजा को ऊपर से दयालु, विश्वासी, धार्मिक, सच्चा होने का ढोंग रचना चाहिए, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर उसे निर्दयी, विश्वासघाती और अधार्मिक बनने में भी तत्पर रहना चाहिए। इस प्रकार वह राजा को यह भी सुझाव देता है कि एक राजा आवश्यकता अनुसार नैतिकता का, धर्म का राजनीति में उपयोग कर सकता है। इस प्रकार उसने राजनीति में यथार्थवादी दृष्टिकोण को अपनाते हुए राजनीति से नैतिकता और धर्म को निकाल दिया, यानी उसकी उपेक्षा की है। इस अब हम देखते हैं कि उसने अपनी पुस्तक प्रिंस के 18वें अध्याय में मैकियावेली ने उन सिद्धांतों का उल्लेख किया है जिसके आधार पे एक राजा को, एक शासक को अपना आचरण करना चाहिए। उसके विषय में उसने निम्न सूत्रों का प्रतिपादन किया है। मैकियावेली अपने राजा को यह शिक्षा देता है कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति का अर्जन करना चाहिए। मैकियावेली का मानना है शक्ति ही सत्य है और वह इसी अवधारणा में विश्वास करता है। शक्ति मैकियावेली के समस्त चिंतन का केंद्रीय बिंदु है।
और वह अपने शासक को ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति अर्जित करने की सलाह देता है, उसे बनाए रखने की और उसके विस्तार करने की भी वह उसे क्या देता है, सलाह देता है। इस प्रकार मैकियावेली का मानना है कि एक राजा के पास जितनी ज़्यादा शक्ति होगी उसी के आधार पर आधार पर वह अपनी देश की सीमाओं की रक्षा कर सकेगा और आंतरिक क्षेत्र में शांति बनाए रखेगा। इसी प्रकार वह कहता है कि एक राजा को साम, दाम, दंड, भेद सभी प्रकार की नीतियों को अपनाना चाहिए और आवश्यकता के अनुसार इनका प्रयोग करना चाहिए। इसी प्रकार एक राजा में वह यह मानता है कि एक राजा को शेर जैसा साहस और लोमड़ी जैसी चालाकी के गुण भी होने चाहिए। मैकियावेली का मानना था कि राजा में शेर और लोमड़ी दोनों के ही गुण होने चाहिए, क्योंकि शेर अपने को जाल में फंसने से नहीं बचा पाता और लोमड़ी भेड़िए से अपनी रक्षा नहीं कर पाती। अतः कहा जाता है कि इसका ज्ञान प्राप्त करने के लिए उसे लोमड़ी की चाल भी आनी चाहिए और भेड़ियों को कैसे डराया जाए, इसलिए शेर की सी शक्ति भी होनी चाहिए। इस प्रकार वह अपने राजा में शेर और लोमड़ी के गुणों की बात करता है। वह अपने राजा को शिक्षा देता है कि राजा को क्रूरता के साथ प्रदर्शन करना चाहिए। जब किसी राज्य पर अधिकार कर लेता है तो विजेता को सभी प्रकार के अत्याचार और क्रूरता एक साथ करना चाहिए। इसी प्रकार वह राष्ट्रीय सेनाओं पर भी जोर देता है। उनका मानना था कि कोई भी राजा किराए की सेना पर युद्ध नहीं जीत सकता, इसलिए उसके पास एक खुद की सेना होनी चाहिए, खुद की शक्तिशाली राष्ट्रीय सेना उसके पास होनी चाहिए। इस प्रकार वह राष्ट्रीय सेना के गठन पर भी जोर देता है। इसी प्रकार वह कहता है कि जनता से कानूनों का कठोरता पूर्वक पालन कराया जाना चाहिए, नहीं तो समाज में अशांति स्थापित हो जाएगी। इसी प्रकार वह अपने राजा को यह भी शिक्षा देता है कि सैनिक शक्ति का विस्तार किया जाना चाहिए और हमेशा युद्ध की स्थिति बनाए रखी जानी चाहिए। मैकियावेली का मानना था कि एक राजा को ज़्यादा से ज़्यादा सैनिक शक्ति का अर्जन किया जाए, अर्जन किया जाना चाहिए और उसका विस्तार किया जाना चाहिए। इसी प्रकार ऐसे अनेक बिंदु हैं जिसका उल्लेख मैकियावेली अपनी पुस्तक में करता है।